हर्याना के लगभग तीन हजार राश्ट्रिये और अंतराश्ट्रिये पदक विजेता खिलाडियों को लगभग नगभे करोड रुपए की नगत राशी वित्रित की जाएगी खिलाडियों को सम्मानित करने के लिए 24 जून को पंचकुला में राजिस्तरिय प्रोस्कार वित्रन समारो आयोजित क्या जाएगा जिसमें सीम मनोहरलाल साल 2016-17, साल 2017-18 और साल 2018-19 के पदक विजेता खिलाडियों को सम्मानित करेंगे तो वही अनिल विच ने बताया कि इन खिलाडियों को प्रोटसाहित करने के लिए बीजीपी सरकार ने जहां श्रेनी तीन और चार की नोक्रियों में आरक्षण दिया है वही अंतराज़्य प्रतियोगिताओं की पदक विजेता खिलाडियों को क्लास एक और क्लास दो के पदों की भरती में भी आरक्षण दे रहे हैं ओलम्पिक्स वन पदक विजेता खिलाडी की पुरसका राशी 5 करोड से बढ़ा कर 6 करोड रज़त पदक विजेता खिलाडी को 3 करोड से बढ़ा कर 4 करोड रुपए और प्रति भागियों की पुरसका राशी 10 लाख से बढ़ा कर 15 लाख रुपए की है झाल